IPL के इतियास में सबसे ज़्यादा स्ट्राइक रेट से रन बनाने वाले पांच खिलाडी लिस्ट में सिर्फ एक भारती है नमश्कार दोस्तू आप सभी का हरतिक स्वागत है हमारे चैनल पर दोस्तू 23 मार्स से IPL की शुरुवात होने वाली है इससे पहले वर्ल की सबसे बड़ी लीगों का आयोजन होने वाला है पहले ये कायास लगाये जा रहे थी कि इस बार का IPL भारत में नहीं होगा लोग सवा के चुनाम की वज़े से इस लीग को देज से बाहर किये जाने के ब बहा है तो चलिए शुरू करते हैं नमबर पांच ग्लेन मैक्सवेल 69 IPL मैच खेल चुके ऑस्टेलिया के इस बलेबाज ने 161 तशनलब 13 की स्ट्राइकरेट से 1397 रन बनाए है पूरे विश्व में अपनी तेज पारी खेलने के लिए मशूर ये खिलाडी इस साल का IPL नहीं खेलेंगे वर्ल्ड कप को देखते हुए इस खिलाडी ने इस लीक से आराम लेने का फैसला लिया है वो दिली कैपिटल के हिस्सा थे नमबर चार रिशाप पंथ डिली कैपिटल के शांदार बलेबाज रिशाप पंथ ने IPL में अपना डेबिट दोज़ा 16 में किया उसके इस खिलाडी ने IPL के हर सीजन में शांदार प्रदेशन किया उन्होंने अब तक सिर्फ 38 IPL मैचों में 162 दशनलग 71 की स्ट्राइक रेट से 1248 रन बनाई है इस बार का IPL इस खिलाडी के लिए और एहम होने वाला है वर्ल्ड कप में चैन के लिए इस खिलाडी को इस सीजन शांदार प्रदेशन करना होगा नंबर तीन क्रिस मौरेस सौथ अफ्रीका के आउडरांडर क्रिस मौरेस ने अब तक 33 IPL पारी में 166.66 की स्ट्राइक रेट से 485 रन बनाने में सफलता हासिल की है उन्होंने 7.75 की शांदार एकनौमी रेट से 56 IPL विकेट भी अपने नाम क सबसे बहतरीन स्ट्राइक रेट के मामले में ये खिलाडी तीसर स्थान पर है नंबर दो सुनील नरेन कॉलकादा नाइट राइडर्स के नंबर एक गेंदबाज ये खिलाडी अब एक बहतरीन सलामी बल्लेबाज के रूप में भी उबर कर सामने आया है अपनी 48 पारियों म साथ 177.39 की चौकाने वाली स्ट्राइक रेट से 49 आईपियल पारियों में 890 रन बनाए है वो एक बहतरीन गेंदबाज भी है अपने आईपियल करियर में ये खिलाडी 44 विकेट लेने में काम्याबी हासिल की है वो सबसे बहतरीन स्ट्राइक रेट के मामले में नंबर एक है तो दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आए तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं और हमारे इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजी और आगे भी ऐसी खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबर आपके लिए लाते रहते हैं धन्यवाद